प्रेंड्स कैसे हैं आप गाड़निंग विद मनवर चैनल में मैं आज आपको खुशामदेद करता हूँ फ्रेंड्स वेलकम भी करता हूँ फ्रेंड्स आज की वीडियो इस कैक्टिस प्लांट के पर है फ्रेंड्स यह फोर्विया का यह कैक्टिस प्लांट है फ्रेंड्स दो नर्सरे से ऐसा प्लांट लेके आए इसकी फ्रेंट्स कोई केर की ज़रुत नहीं है बस लगा दें और भूल जाएं बस ये वो प्लांट है फ्रेंट्स सबसे पहले मैं आपसे रिक्वास्ट करता हूँ कि आपने मेरी वीडियो को अगर सबस्क्राइब नहीं किया बेरे चैनल को और वीडियो को लाइक नहीं किया तो फ्रेंट्स जली से कर ले इसलिए कि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियो जबर्दस वीडियो लेके आता हूँ तो फ्रेंट्स इफोर्बिया इसको काला पहाड भी कहते है ये ग्रे कलर में आता है एक पहले वीडियो भी बनाई हुई है वो इससे चोटा प्लांट है ये उससे बड़ा प्लांट है जो कि मैं नर्से से लेके आया था तक्रीबन एक साल मुझे ही हो गया है वैसे तो ये उतना ही है जितना मैं लेके आया हूँ क्योंकि कैक्टिस प्लांट की जो ग्रो टाइम होता है वो बहुत स्लो होता है फ्रेंट्स इसका डॉर्मेट पीरिड होता है सर्दियों में ये नवेंबर से लेकर फैब तक ये ग्रो नहीं करता उसके बाद ये आगे जो सिजन आता है उसमें ये ग्रो करता रहता है तो फ्रेंट्स ये इसलिए इसको इफोर्बिया इसमें इस कैक्टिस में लोग अमूमन जो बहुत सारे लोग हैं जो इसको ग्राफ्ट भी करते हैं तो फ्रेंट्स इसमें आप दूसी स्पेशिस को कैक्टस की कोई भी स्पेशिस ले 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 ल और इफोर्बिया पे पर इसको घ्राफ कर दें तो यह चल जाएगा, उस पर भी This artist have a loss, a a value. तो तो सॉल्विंटी स्थे कर लेते हैं, सॉल-बजांद में इसमें देखें सॉईलमिडीया का बना है, इसमें आप देख रहे हैं, ज्यादा तर मैने ज्यादा सॉलमिड ace half इसमें रेड़ इसमेल की है, सैंड है, द्रैयाई सैंड है, जब ही आण आप करने लगेंगां, इसके कंड़े बहुत शाब होते हैं, यह जब चुपते हैं तो थो चूपते हैं, अपकी स्कीन में अंदर तूच जाते हैं, चोटा सा एक जरा भी आपको स्किन में रह गया ना तो आपको परिशान कर सकता है वहां पर एक बहुत बड़ा दाना बन सकता है जब तक आप उसको निकालेंगे नहीं उस छोटे से कंडे को खैर आप से यह भी बताता हूं अगर आप इसके कंडे से करना चाहते हैं कंडों से करना चाहते हैं तो आप कंडे काट दें बिल्कुल बिल्कुल चोटे-चोटे कर दें जैसे परिंदों के नाखुन चोटे-चोटे कर दिये जाते हैं ताकि वह जब हाद में परिंदे को पकड़ें तो परिंदा जो है ना परिंदा के नाखुन ना चुमें अक्सर आप करते इसके होती ही आप स्पाइन मौन ना कमारे तो इसको प्यस्यविल की बाद करने से लगाके भूब जैंए यह वार्डिये वडिये पढ़नीस, तो परूанти ना कबड़े हैं गया ज़से असने इन वा के सब्सक्तार देड़नीद दुनों से इंगो भी इन, उन्हें गोला लेक्ट्ति होना माने वह जगा थो? तो वो cutting लेके आए वे थे तो friends मैंने वो cutting लगा दी एक साल का अर्सा घुजने के बाद friends यह ना ही गला है ना ही fungus लगी है बस सिरफ और सिरफ grow होता जा रहा है अगर fungus हो जाती तो फंगस लगती तो यह गल जाता ओपसे भी गल जाता और डेड हो जाता friends यह डेड नहीं हुआ अभी तक यह grow होता जा रहा है तो friends मैंने आपको इसकी care भी पता दी परस इसको watering कम करनी है आपने है गर्मियों में आप डेली करें डेली कर सकते हैं दो दिन के बाद करें बस इससे जरा ना करें लेकिन सर्दियों में आप तो इसको watering करें ही ना क्यूंकि इसकी इसमें इसमें अपन में ने मिक्स की होता है और घए दो चार दाने में हर मंद में दे रेता हूं तो यह진 वह टैस distant में आपको दिखाना चाहता हूं कि यहां से जो हमारे पहले थे उन्होंने यहां पर ग्राफ्ट करने की कोशिश आ 오늘 के दूप तो यह इस तो कि ऐसको सब्करणिस से देख सकें देखें यहाँ पे देखें जो कि यहां पर देखें टाइन इसका हिर्गरा से गुषिश की झांब तरौ किया इस्स कोई वाल्त कि आगया है तो इसी मौसर में गराफ्ट किया जाता है तो यह चीज दसके रहाती इनिठे लूड एप इसमें और फ्रेंट्स मैंने इसको सब कुछ आपको बता दी है इसके बारे में अगर आप कुछ और पुछना चाहते हैं इस फॉरिविया के बारे में क्योंकि जिग्जग जिग्जग तरह ना चलता है और खुबसूरत इसकी यह लगता है जैसे गुच्छा बना हुआ है ठी बहुत बढ़ा है तक्रीबन यह 20 फुर तक जा सकता है यह फ्रेंट्स 20 फिट तक असमान पर जा सकता है भी 20 फिट तक जमीन से लगाओ पॉर्ट में इतना उंचा नहीं जाता है पॉर्ट में उसको इतनी सी खुराग मिलती है लेकिन अगर आपके बस जमीन है तो उसमें आ तो भी ग्रो करूंगा देखेंगे इसमें फूड लगते हैं कब लगते हैं तो साथ साथ आप से बारे में डिसक्स करता जाओंगा और आपको बताता जाओंगा कि इस पीशिज में क्या रदल तब्दीली आई है तो फ्रेंट्स अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आ र बाई